नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे आज के इस नए video में। दोस्तों आज का हमारा जो प्रोडक्ट है वो है कैंडिड dusting powder. दोस्तों इस प्रोडक्ट के बारे में आपको फुल डिटेल रिव्यू इस video में मिलेगी, तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। कैंडिड dusting powder को जेनमार्क कंपनी बनाती है, जो कि काफ़ी अच्छी ब्रांड है। दोस्तों इसका जो मेन इंग्रेडिएंट होता है वो होता है क्लोट्रिमाजोल, जो कि वन परसेंट की मात्रा में इसमें मिलाया गया है। बाकी टेल्क आईपी बेस्ड ये पाउडर होता है। दोस्तों इसका 100 ग्राम का पैक आपको 125 रुपीज़ में आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। और इसका एक छोटा पैक भी आता है जो कि आपको 50 ग्राम का मिलेगा, वो 75 रुपीज़ में आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है। दोस्तों इसको लेने के लिए किसी भी तरह की प्रिस्क्रिप्शन की वैसे ज़रूरत तो नहीं पड़ती है, लेकिन अगर आप इसे सात दिन से ज़्यादा इस्तेमाल कर चुके हैं और आपका fungal infection ठीक नहीं हो रहा है तो आपको अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट ज़रूर कर लेना चाहिए। दोस्तों इसे आपको किस किस कंडीशन में यूज़ करना है, अगर आपको किसी भी तरह का fungal infection देखने को मिलता है, दाग खाद खुजली देखने को मिलती है, वहाँ पर आप इसका इस्तेमाल करिए। अगर आपको गर्मी की वजह से अंधौरियाँ हो गई हैं उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें भी आपको काफ़ी फ़ायदा देखने को मिलेगा। अगर आपके कंधों पर, पीठ में, अंडर आर्म्स में या फिर प्राइवेट एरियाज़ में किसी भी तरह के लाल लाल दाने, छोटे छोटे दाने हो जाते हैं जिनमें जलन भी होती है और खुजली भी होती है, उस पर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें भी आपको काफ़ी फ़ायदा देखने को मिलेगा। घर पर जो लेडीज़ होती हैं उन्हें अक्सर पानी के बहुत सारे काम होते हैं, जिसकी वजह से उनके पैर की उंगलियों के बीच में पानी लग जाने लग जाने की एक समस्या होती है, उसमें भी ये पाउडर काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, उसमें भी वो लेडीज़ इसका इस्तेमाल कर सकती हैं, उन्हें काफ़ी फ़ायदा देखने को मिलेगा। कुछ कुछ लोगों के हाथ की उंगलियों के बीच में भी यहाँ पर fungal infection देखने को मिलता है, पानी लग जाने की समस्या हो जाती है, उन लोगों को भी काफ़ी ये पाउडर फ़ायदेमंद है, वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको दिन में दो से तीन बार आप इसका इस्तेमाल करें। जिस भी जगह पर आपको fungal infection, दाने, अंधौरी की समस्या है, वहाँ पर आप दिन में दो से तीन बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में अगर आपको fungal infection है, किसी भी तरह के दाद हो गए हैं कुछ जगहों पर, तो वहाँ पर आपको साबुन का या किसी भी तरह के शैम्पू का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अच्छा रिज़ल्ट तभी आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि साबुन और शैम्पू से वो दाद और भी ज़्यादा फैलने लगता है। ऐसे में आप उसे साफ़ पानी से धो लें और अच्छे साफ़ कपड़े से पोंछकर वहाँ पर इस पाउडर का इस्तेमाल करें, आपको काफ़ी फ़ायदा देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर आपको इससे संबंधित कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। video अच्छी लगी हो तो video को लाइक ज़रूर करिएगा और channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, जिससे कि ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिलती रहें। तो दोस्तों ये थी इस कैंडिड dusting powder का फुल डिटेल रिव्यू। अगर इसके बाद कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। बी हेल्दी, बी सेफ। जय हिंद, जय भारत।